हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे वैक्सीन से रिलेटेड टेन डाउट्स के बारे में। आप लोगों के मन में वैक्सीन से रिलेटेड बहुत सारे डाउट्स हैं, कुछ का आंसर आपको पता है, कुछ का आंसर नहीं पता है। तो I hope ये वीडियो को देखने के बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। इसमें हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, वैक्सीन के डेवलपमेंट में ईयर्स लग जाते हैं या फिर मेडिसिन के डेवलपमेंट में ईयर्स लग जाते हैं, बट ये वैक्सीन केवल एक साल में रेडी हो गया। How it is possible and is it safe? तो यस, ये पॉसिबल है दो रीज़न से। पहला रीज़न है कि जो हमारे साइंटिस्ट थे उन्होंने काफ़ी डेडिकेशन और हार्ड वर्किंग के साथ काम किया, जिससे फास्ट डेवलपमेंट हुआ। दूसरा, जो रेगुलेटरी अप्रूवल है उसका प्रोसेस काफ़ी फास्ट हुआ, क्योंकि ये इमरजेंसी वाली सिचुएशन थी, मीन्स लोगों का लाइफ का सवाल था, तो इसलिए वो अप्रूवल काफ़ी फास्ट हुआ। तो इसके कारण जो टाइम लैप्सेस होते हैं वो रिड्यूस हो गए और ये वैक्सीन इतना जल्दी बन करके रेडी हो गया। सेकंड क्वेश्चन is that, क्या वैक्सीन लेना मैंडेटरी है? यदि मैं वैक्सीन लेना नहीं चाहता हूं तो तो as per ministry of health and family welfare vaccine लेना आपको सजेस्टेड है, ये वॉलंटरी है, आप अपनी मर्जी से या तो ले सकते हैं या तो नहीं ले सकते हैं, बट आपको वैक्सीन लेना चाहिए, क्योंकि आप वैक्सीन लेंगे आप सुरक्षित रहेंगे, आपकी फैमिली सुरक्षित रहेगी, आपकी फैमिली सुरक्षित रहेगी, आपका मोहल्ला सुरक्षित रहेगा, आपका मोहल्ला सुरक्षित रहेगा, आपका एरिया सुरक्षित रहेगा, फिर सिटी सुरक्षित रहेगा, आपका सिटी सुरक्षित रहेगा, आपका स्टेट सुरक्षित रहेगा और अल्टीमेटली इंडिया सुरक्षित रहेगा और अल्टीमेटली वर्ल्ड सुरक्षित रहेगा। अब हमारा थर्ड क्वेश्चन है कि इंडिया में वैक्सीन के दो डोजेस लग रहे हैं, तो फर्स्ट डोज और सेकंड डोज के बीच में जो गैप है वो कितना होना चाहिए? तो as per ministry of health and family welfare वो गैप फोर टू एट वीक्स का होना चाहिए, मीन्स रफली एक से दो महीने का गैप उसके बीच में होना चाहिए। अब फोर्थ क्वेश्चन ये आता है कि क्या मेरे पास चॉइस है कि मैं कौन सा वैक्सीन लूँ, मैं Covaxin लूँगा या फिर Covishield लूँगा या फिर Sputnik-V लूँगा। तो अभी वैक्सीन का किल्लत चल रहा है, उतना ज़्यादा स्टॉक नहीं है, तो आपके पास हो सकता है ये ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। तो आपके एरिया में जो भी वैक्सीन अवेलेबल है उसको लगवाइए, आइदर वो Covaxin हो या फिर Covishield हो या फिर Sputnik-V हो, तीनों वैक्सीन अच्छे से काम करेंगे। अब यहाँ पर एक और क्वेश्चन आता है कि पहले डोज मेरे को Covaxin का लग गया, तो क्या मेरे को दूसरा डोज Covishield का लग सकता है? तो नहीं, इसकी कोई स्टडी नहीं हुई है। तो आपको पहला डोज Covaxin का लगा है तो दूसरा भी Covaxin का लगेगा। यहाँ पर अब हम लोग फिफ्थ क्वेश्चन लेते हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसका आंसर बहुत लोगों को नहीं पता है। क्वेश्चन इज that, यदि मेरे को COVID 19 जैसे सिम्टम्स हैं या फिर मैं करेंटली COVID 19 से पॉजिटिव चल रहा हूँ या फिर मैं COVID 19 होने के बाद रिकवर कर चुका हूँ, उस समय में मुझे वैक्सीन क्या लेना चाहिए और लेना चाहिए तो कब लेना चाहिए? तो यस, आपको वैक्सीन लेना चाहिए, लेकिन उसके लिए सर्टेन कंडीशन है। यदि आपको सिम्टम्स हैं बट आपने टेस्ट नहीं कराया तो आपको हो सकता है COVID 19 हो। आपको सिम्टम है तो आप तो वहां पर वैक्सीन लगवाने जाओगे नहीं, क्योंकि यदि जाओगे तो वहां पर सब लोग को COVID-19 का इन्फेक्शन दे दोगे, या फिर आप पॉजिटिव चल रहे हो तब भी नहीं जाओगे। अब बात आती है थर्ड कंडीशन की, यदि आप रिकवर कर चुके हो तो आपको वैक्सीन कब लगवाना चाहिए। तो आपको रिकवरी के 4 से 8 वीक बाद वैक्सीन लगवाना चाहिए, मीन्स 4 से 8 हफ्ते का वेट करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल आप 1 मई 2021 को रिकवर किए हो तो आपको जो वैक्सीन लगवाना चाहिए 1 जून या फिर उसके बाद लगवाना चाहिए, मोटा मोटी आपको 1 मंथ का गैप लेना चाहिए। ऐसा करने से आपका स्ट्रॉन्ग इम्यून रिस्पॉन्स डेवलप होगा बाय यूजिंग दैट वैक्सीन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, मेरे को कुछ ऑलरेडी सर्टेन डिजीज है, लाइक मेरे को डायबिटीज़ है या फिर हाइपरटेंशन है या फिर ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स है लाइक हीमोफीलिया है, तो क्या मैं वैक्सीन ले सकता हूँ? तो आप वैक्सीन ले सकते हैं, बट वैक्सीन लेने से पहले आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए, बिकॉज सबका कंडीशन अलग अलग होता है, सारा बॉडी डिफरेंट है, किसी का डायबिटीज़ में शुगर लेवल कुछ होता है, किसी में कुछ होता है। तो वैक्सीन लेने से पहले आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लीजिए और उनके अकॉर्डिंगली फिर आप वैक्सीन लेने जाइए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, सेवंथ क्वेश्चन, वैक्सीन के कॉन्ट्राइंडिकेशंस क्या क्या है, मीन्स ऐसे कौन से कंडीशन है जब आप वैक्सीन नहीं ले सकते। तो कोई पर्सन जिसने फर्स्ट डोज वैक्सीन का लगवाया और उसको कोई एडवर्स रिएक्शन हुआ या फिर एलर्जिक रिएक्शन हुआ तो उसको सेकंड डोज नहीं लेना चाहिए। कोई लैक्टेटिंग मदर है, मीन्स जो मदर बच्चे को दूध पिला रही है, या फिर कोई प्रेग्नेंट लेडी है, उनको वैक्सीन नहीं लेना चाहिए। किसी को anti SARS C O V two monoclonal antibody लगा हो तो उनको वैक्सीन नहीं लेना चाहिए। इंडिया में ये अप्रूवल होने वाला है, कुछ ऐसी खबरें आ रही हैं कि रोच इंडिया है वो मोनोक्लोनल एंटीबॉडी ला रही है जिससे COVID-19 पेशेंट अच्छे से ठीक हो सकते हैं। ये यूएस में अभी ऑलरेडी चल रहा है, वहाँ से यहाँ पर लाने की कोशिश है उसको। इस मोनोक्लोनल एंटीबॉडी का नाम है कैसरीविमेब प्लस इमडेविमेब, मीन्स ये दोनों एंटीबॉडी एक साथ कॉम्बिनेशन में देंगे तो ये COVID-19 के ट्रीटमेंट में काम करता है। इसके अलावा ऐसे पेशेंट जिनको कॉन्वलेसेंट प्लाज्मा लगा हो, मीन्स कोई COVID-19 का पेशेंट है वो रिकवर कर चुका है, उसका प्लाज्मा लेकर के जो इन्फेक्टेड है, जो करेंटली इन्फेक्टेड चल रहा है, उसको प्लाज्मा लगाया गया हो, उसके बाद वो ठीक भी हो गया हो, तो उस कंडीशन में जिसको प्लाज्मा चढ़ा है उसको अपने फिजिशियन से एक बार सलाह लेना चाहिए बिफोर टेकिंग वैक्सीन। और जिसने प्लाज्मा दिया है उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो वैक्सीन ले सकता है। अब एट्थ क्वेश्चन काफ़ी सिंपल है, हम लोग को Vaccination के लिए जाना है तो उसके लिए क्या प्रिकॉशन रखना चाहिए। तो सबसे पहले जब आप Vaccination के लिए जाएं तो ऐसे हबड़ तबड़ में नहीं जाइए, वहाँ पर 30 मिनट पहले जाइए, 30 मिनट वहाँ आराम से बैठिए, आपको सही लग रहा है तो वैक्सीन लगाइए। हो सकता है कुछ घबराहट या फिर इस तरीके का कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो वहाँ पर जो डॉक्टर अवेलेबल है उनसे कंसल्ट कीजिए।
इसके अलावा आप फेस मास्क लगा करके जाइए प्रॉपरली, मैं तो बोलता हूँ फेस शील्ड भी लगा ही लो, हैंड सैनिटाइजर यूज़ करो, सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो करो, मीन्स COVID-19 के सारे गाइडलाइंस फॉलो करो और आप अपना वैक्सीन लगवा लो। अब नाइन्थ क्वेश्चन लेते हैं जो बहुत ज़्यादा लोगों का होता है कि कौन सा वैक्सीन अच्छा है, Covaxin या फिर Covishield या फिर Sputnik-V. तो तीनों के बीच में कोई हेड टू हेड कंपैरिजन नहीं किया गया है, तो हम ये नहीं कर सकते कि कौन सा अच्छा है, बट तीनों ही वैक्सीन काम करेंगे, आरएनए पे बेस्ड है। और वैक्सीन से रिलेटेड ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया है, आप लोग साइंस को जानिए वैक्सीन के, तो ये सारे क्वेश्चंस दिमाग में नहीं आएंगे। वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और यहाँ पर आई बटन में भी मिल जाएगा। अब हम लोग लास्ट क्वेश्चन ले लेते हैं कि यदि मैंने वैक्सीन लगवा लिया और कोई नया स्ट्रेन आ गया तो क्या मैं उससे इन्फेक्टेड हो सकता हूँ, तो इस वैक्सीन का क्या फ़ायदा हुआ? तो वैक्सीन लगवाने के बाद आपको रीजनेबल अमाउंट ऑफ इम्यूनिटी मिल जाती है, मीन्स वो वैक्सीन एक से ज़्यादा एंटीबॉडी बनाता है, एक से ज़्यादा टाइप का एंटीबॉडी बनाता है, वो कई स्पाइक प्रोटीन के अगेंस्ट भी एंटीबॉडी बना लेता है। बट हो सकता है कि वो वैक्सीन न्यू स्ट्रेन के लिए कम्प्लीटली काम ना करे, बट हो सकता है पार्शियली काम करेगा और आप सीरियस कंडीशन में नहीं जाएंगे। इसको सिंपल एग्जाम्पल से समझते हैं। आप मेरा चेहरा देख रहे हो, मुझे पहचान जाओगे। मैंने नाक का प्लास्टिक सर्जरी करवा लिया, उसके बावजूद भी बहुत लोग पहचान जाओगे। अब मैंने पूरा फेस का ही प्लास्टिक सर्जरी करवा लिया तो कोई नहीं पहचान पाएगा। तो वही जो नया स्ट्रेन है, मीन्स म्यूटेंट है, उसमें म्यूटेशन कितना हो रहा है उसके ऊपर डिपेंड करेगा। यदि कम म्यूटेशन है तो यही वैक्सीन काम कर लेगा, मीन्स कुछ ना कुछ तो काम करेगा जिससे आप सीरियस कंडीशन में नहीं जाएंगे। लेकिन म्यूटेशन बहुत ज़्यादा हो गया है तो ये वैक्सीन काम नहीं करेगा। बट अल्टीमेटली आप प्लस में ही तो जा रहे हो, इसकी क्या गारंटी कि आपको नया स्ट्रेन ही होगा, पुराना स्ट्रेन भी हो सकता है या फिर ज़्यादातर पुराना स्ट्रेन ही होएगा, तो पुराने स्ट्रेन से तो बच जाओगे ना आप। तो वैक्सीन लगवाने का बेनिफिट है, आप ज़रूर वैक्सीन लगवाइए। अब वैक्सीन से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वैक्सीन लगवाने के बाद ऐसे आप फ्रीली नहीं घूम सकते, आपको COVID-19 का गाइडलाइन फॉलो करना चाहिए। वैक्सीन कितने दिन तक काम करेगा इसका कोई स्टडी नहीं हुआ है। हो सकता है एक साल काम करे, हो सकता है दो साल काम करे, हो सकता है तीन साल काम करे, या फिर पर्सन टू पर्सन वो वेरी कर सकता है। वैक्सीन का कंप्लीट जो इम्यूनिटी डेवलप होता है वैक्सीन लेने के बाद, उसको होने में दो से तीन हफ्ते लगते हैं आफ्टर सेकंड डोज। एक और क्वेश्चन आता है जो बहुत लोग के मन में रहता है कि आप एल्कोहल ड्रिंकर हो तो आप क्या वैक्सीन ले सकते हो? तो आप वैक्सीन ले सकते हो। ड्यूरिंग Vaccination, जिस दिन वैक्सीन हो रहा है उस समय आपको अल्कोहल लेना है या फिर नहीं लेना है, इसके लिए आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हो। अब हम लोग लेते हैं लास्ट क्वेश्चन। बहुत लोग मेरे प्रीवियस वीडियोस में पूछ रहे थे कि क्या आप वैक्सीनेटेड हो, तो वैक्सीन लग रहा था वो 45 प्लस वालों को लग रहा था, मेरा एज 45 से कम है भाई, दिखता है क्या 45? तो इसलिए मेरा Vaccination नहीं हुआ था। अब फर्स्ट मई से Vaccination के लिए मैं एलिजिबल हुआ हूँ, बट मेरे को रिकवर हुए अभी वन मंथ कंप्लीट नहीं हुआ है। तो जब मेरे को वन मंथ कंप्लीट हो जाएगा रिकवर होने के बाद, उसके बाद ही मैं वैक्सीन लगवाऊंगा। I hope आपको सारा चीज़ समझ में आ गया होगा, सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए होंगे। नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पे चाहते हो आप नीचे कमेंट करके बता दीजिए। Thank you so much.